Corona महामारी के लगातार बढ़ते प्रकोप का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि शहर में उजागर हो रहे पॉजिटिव में से सर्वाधिक मरीज केवल पांच जोन में मिल रहे हैं। आलम यह है कि अलग अलग जोन में मिल रहे पॉजिटिव मरीजों के अनुसार अब हनुमान नगर जोन हॉटस्पॉट बनता दिखाई दे रहा है।
हनुमान नगर जोन में ही सर्वाधिक 731 मरीज पाए गए, जबकि 500 से अधिक मरीज चार जोन में मिलने से अचानक मनपा प्रशासन सतर्क हो गया है। यहाँ तक कि स्थिति से निपटने के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। नियमों के अनुसार मनपा की ओर से अब कंटेनमेंट जोन भी घोषित करने की प्रक्रिया शुरू की गई है। कंटेनमेंट जोन को न केवल सील किया जा रहा है, बल्कि वहां पर किसी भी बाहरी व्यक्ति के आवाजाही पर पूरी तरह पाबंदी लगाई गई है। साथ ही कंटेनमेंट जोन की किसी भी व्यक्ति को बाहर जाने की भी अनुमति नहीं है। बताया जाता है कि Laxmi Nagar zone, Dharampeth zone, Hanuman Nagar zone, Nehru Nagar zone में 500 से अधिक मरीज मिलने से हड़कंप मचा हुआ है। लक्ष्मी नगर जोन में पाँच सौ इक्यानवे, धरमपेठ जोन में 523, हनुमान नगर जोन में 731 और नेहरू नगर जोन में 608 मरीज मिले हैं। इन जोन में सर्वाधिक मरीज मिलने से अब मनपा प्रशासन द्वारा इन जोन पर अलग से पाबंदियां लगने की मांग कुछ स्वयंसेवी संस्थाओं ने की है। संस्थाओं के पदाधिकारियों के अनुसार जोन के मुख्य मार्गों पर बैरिकेडिंग की जानी चाहिए, जिससे यहाँ के लोगों के बाहर निकलते ही उनका कोरोना एंटीजन टेस्ट कराया जा सके। यदि इस तरह से कड़ाई नहीं बरती गई तो इस जोन से बाहर जाने वाले लोग अन्य हिस्सों में कोरोना फैला सकते हैं। अतः मनपा प्रशासन को तुरंत उपाय करने चाहिए। उल्लेखनीय है कि सतरंजीपुरा जोन में आने वाली बस्तियां घनी आबादी की होने के बावजूद वर्तमान में सतरंजीपुरा जोन में सबसे कम 116 पॉजिटिव पाए गए। विशेषतः कोरोना के पहले चरण में सतरंजीपुरा जोन ही सबसे रेड जोन में शामिल किया गया था। इसी जोन से सर्वाधिक लोगों को इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन सेंटर भेजा गया था, किंतु अब दूसरी लहर में इस जोन से सबसे कम पॉजिटिव मिले हैं। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसे, BC news nagpur.